Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज हम बनाएंगे दो बूंद से सूजी का इतना टेस्टी नाश्ता जिसे आप एक बार किसी को भी खिलाओगे ना तो सब पूछेंगे कैसे बनाया। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें एक कप के करीब सूजी लेंगे। तो सूजी हमने बारीक वाली ली है, आप चाहें तो मोटी वाली भी सूजी ले सकते हैं। अब हम इसमें सेम कटोरी से एक कटोरी पानी डालेंगे। तो आप किसी भी कप या कटोरी से नाप ले सकते हैं। तो इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है ताकि इसमें ना कोई भी गुठलियाँ ना रहे। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे ढक के फूलने के लिए रख देंगे। तो जब तक ये फूलेगा ना तब तक हम इधर काम कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार उबले हुए आलू ले लिया है। तो आलू को हम क्या करेंगे, मैश करेंगे। आप चाहे तो आलू को ग्रेट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे मैश कर रही हूँ। बस ध्यान रहे इसमें कोई भी बड़ा टुकड़ा ना रहे। तो इसे अच्छे से हमें मैश करना है। तो देख सकते हैं आलू को हमने अच्छे से मैश कर लिया। अगर इसमें थोड़ी बहुत गुठलियाँ भी रहेगी तो चलेगा, क्योंकि इसे हाथों से हमें मिलाना है ना। अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। साथ में मैंने दो हरी मिर्च लिया है, तो इसे भी हमने बारीक कट किया है। मिर्च आप अपने हिसाब से रखिए जैसा आपको तीखा पसंद हो। अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे और साथ में यहाँ पे मैंने थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती ली है। आप इसमें सब्जियाँ अपने हिसाब से डालिए जो भी आपके पास हो। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे हमने स्वाद के अनुसार नमक लिया है। तो नमक यहाँ पे कम ही डालें क्योंकि हमें सूजी में भी नमक डालना है। आधी चम्मच पाव भाजी मसाला डालेंगे और साथ में आधी चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स लेंगे या फिर कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर। अब हम इसमें आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और फिर से अच्छे से मसाले को हमें अच्छे से मिक्स करना है आलू के साथ। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। सारे मसाले ना आलू में अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब हम हाथों में हल्का सा तेल लगाएंगे और थोड़ा सा हम स्टफिंग को उठाएंगे, हाथों से गोल करते हुए इसे टिक्की का शेप देंगे। तो ये हमें ना थोड़ा टिक्की बड़ा सा चाहिए। तो देख सकते हैं इसे हम ऐसे ही बनाना है। तो इसे ना तो बहुत ज़्यादा मोटा बनाएं ना तो बहुत ज़्यादा पतला करें। तो ऐसे में बहुत सारा टिक्की बना के तैयार कर लेना है। तो हाथों में हल्का सा तेल लगाइए, थोड़ा थोड़ा लोई तोड़िए और फिर हाथों में इसे गोल करते हुए चपटा करके टिक्की का शेप दे देंगे। तो ऐसे ही में सारी टिक्की को बना के तैयार कर लेना है। तो इस नाश्ते को ना एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर में सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है और पाँच से दस मिनट में ही बन के तैयार हो जाता है ये नाश्ता।
तो ये देखिए हमने सारे टिक्की को बना के तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने सूजी रखी थी ना फूलने के लिए, तो देख सकते हैं पाँच मिनट हो गया है, सूजी अच्छे से फूल चुकी है। तो इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसे अच्छे से पहले फेंट लीजिए ताकि सूजी ना अच्छे से मिक्स हो जाए। तो अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने स्वाद के अनुसार नमक डाला। तो नमक हमने आलू में भी डाला है, तो इस हिसाब से नमक डालना है। आधी चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स डालेंगे, इससे ना इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम इसमें आधी चम्मच जीरा डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने साबुत जीरा लिया है और साथ में हमने थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती ली है। तो फिर से हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि मसाले सूजी में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इसे लग चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो ये सूजी का ना जो घोल है ना, ये थोड़ा सा गाढ़ा है, तो इसमें हमें दो से तीन चम्मच के करीब पानी डालना है, क्योंकि इस बैटर को ना ना तो बहुत ज़्यादा हमें गाढ़ा रखना है, ना तो बहुत ज़्यादा पतला रखना है। तो बहुत ज़्यादा नहीं, तीन से चार चम्मच के करीब यहाँ पे मैंने पानी डाला और फिर से हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो बस बहुत ही अच्छे से ये तैयार हो चुका है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे गैस को ऑन करके पैन चढ़ा दी है। पैन में हम एक चम्मच के करीब तेल डालेंगे। तो बैटर को हल्का सा पहले मिक्स कर देंगे। अब हम एक चम्मच के करीब बैटर उठाएंगे, पैन में डालेंगे, उसे अच्छे से गोल आकार देते हुए हम इसे फैला लेंगे। तो बैटर को ना आधी से एक चम्मच ही उठाइए। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से फैला लिया। अब हम क्या करेंगे, आलू वाली जो हमने टिक्की बना के रखी थी उसे हम इस पे डालेंगे और फिर से आधा चम्मच बैटर लेंगे और इसके ऊपर डालते हुए इसे अच्छे से कवर कर देंगे ताकि आलू ना अच्छे से कवर हो जाए। तो ये देखिए अब हम इसे एक साइड से तीन से चार मिनट तक स्लो आंच पे पकने देंगे। तो देख सकते हैं नीचे से ना कलर चेंज हो गया है। तो जब ये नीचे से पक जाता है ना तो पैन को ये छोड़ देता है। अब हम क्या करेंगे, इसे पलट देंगे और पलट के दूसरी साइड से भी तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे। तो इसे पलटने में जल्दबाजी ना करें, जब ये पैन को छोड़ देना तभी इसे पलटें। तो ये देखिए दूसरी साइड से भी हमने तीन से चार मिनट के लिए पका लिया है। तो इसे अच्छे से ऐसे ही उलट पुलट के दो से तीन बार अच्छे से पका लेंगे ताकि ये अंदर तक पक जाए। तो ये देखिए नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। तो बस अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं कितना यम्मी लग रहा है देखने में। तो ऐसे ही हमें सेम नाश्ते को बना के तैयार करना है। तो हल्का सा पहले तेल दीजिए और एक चम्मच हमें बैटर को डालना है। तो इसे अच्छे से फैलाना है और फिर से ऊपर से ऐसी आलू वाली टिक्की डालेंगे और फिर आधी चम्मच बैटर डालेंगे और इसे कवर कर देंगे। तो बस ऐसे ही सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेना है। तो बस गर्मा गर्म सूजी आलू का नाश्ता बनके तैयार है। आप इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप इसे अपने फैमिली फ्रेंड में भी शेयर कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।